प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा what is programming. Programming क्या होती है इस वीडियो में हम डिटेल में आपके साथ डिस्कस करेंगे, जिससे आपका जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। अगर आपसे कोई पूछ दे कि प्रोग्रामिंग क्या होती है तो आपको सिंपली आंसर करना है कि प्रोग्रामिंग में हम यह सोचते हैं कि प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है, यानी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ही प्रोग्रामिंग होता है। और इस सॉल्यूशन के लिए हम क्या करते हैं, प्रोग्राम लिखते हैं। तो चलिए रियल लाइफ एग्जांपल देखिए आपको समझाता हूँ। यहाँ पे दो इंसान हैं, एक का नाम है राजू और एक का नाम है गिल। तो राजू ने गिल से कहा कि भाई ऐड टू नंबर का प्रोग्राम लिख के दिखाओ। तो अब गिल क्या करेगा, गिल के पास प्रॉब्लम आ गया, तो अब गिल क्या करेगा, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है सोचने लगेगा। तो इसी को हम प्रोग्रामिंग कहते हैं और हम प्रोग्रामिंग में इसी काम को करते हैं कि जो भी हमारा प्रॉब्लम होता है उसे सॉल्व कैसे करना है, हम इसी बारे में सोचते हैं। गिल ने प्रॉब्लम को एनालाइज कर लिया है, अब वो क्या करेगा, एक प्रोग्राम डिज़ाइन करेगा जिसमें उसके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन रहेगा। तो ComputerProgramming एक ऐसा अप्रोच होता है जिसमें हम कंप्यूटर को एक इंस्ट्रक्शन देते हैं कि अब आप हमारे इस टास्क को परफॉर्म कराइए। तो ये जो इंस्ट्रक्शन होता है इसे हम कोड कहते हैं और इस कोड को प्रोग्रामर लिखते हैं, यानी गिल जैसे इंसान लिखते हैं, जिसमें उनके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है। तो ये था what is programming. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए।